अस्सलाम वालेकुम dear learners and welcome back. Discussion हमारी वही चल रही है कि entrepreneurs are born or they can be made. हम आके रुके थे कॉन्टेक्स्ट के ऊपर और एक हमने कहा था कि हम ये ज़रूर बात करेंगे कि हमारे यहाँ कुछ कास्ट सिस्टम है और हमारी एक राय डेवलप हो जाती है, एक जनरल ओपिनियन डेवलप हो जाती है कि एक सर्टन कास्ट के जो लोग हैं उनके जितने भी बच्चे हैं they are born, they are talented entrepreneurs. हमने इन दोनों के बारे में राय लेनी है। रिजवान साहब से शुरू करते हैं। रिजवान साहब, पहले तो हम वही जो डिस्कशन कर रहे थे कि बाज़ औक़ात आप एंटरप्रेन्योर नहीं बनने का प्लान कर रहे होते, लेकिन जो कॉन्टेक्स्ट या आपके सर्कमस्टांसेस आपको वहाँ तक ले आते हैं कि आप एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं और आपको बाद में पता चलता है कि आप एक बहुत अच्छे एंटरप्रेन्योर हैं। सो, आपकी राय में ये जो आ, हमारी नेसेसिटी ड्रिवन Entrepreneurship है और ये जो हमारी कॉन्टेक्स्ट बेस्ड Entrepreneurship है, ये क्या रोल प्ले करती है?
देखें, जो डिस्कशन पहले की, मतलब इससे पहले की गई है, उसमें मैं समझता हूँ कि दो बातों को ओवरलैप हो गई हैं आपस में।
अच्छा, ठीक।
एक जो चीज़ है वो कॉन्टेक्स्ट है और दूसरा ये है कि बॉर्न विद सर्टन टैलेंट। अच्छा, अब आप देखिए, बाज़ औक़ात ऐसा भी होता है कि आप एक ख़ास टैलेंट के साथ बॉर्न नहीं होते हैं, यानी आपके अंदर एक ख़ास टैलेंट नहीं होता, लेकिन जिस माहौल में आप पैदा हुए हैं उस माहौल के अंदर सफिशेंट सपोर्ट मौजूद है आपको ड्राइव करने के लिए ख़ास डायरेक्शन में, तो आप वहाँ चले जाते हैं।
ठीक हो गया। ठीक। ठीक। बिल्कुल ऐसे ही है। बिल्कुल।
अच्छा, अब चूँकि इकोसिस्टम बहुत अच्छा होता है, जिस तरह अभी आप जो फरमा रही हैं ना कि ख़ास कास्ट से चीज़ें मंसूब हो जाती हैं, वो भी असल में यही फिनोमेना होगा, यही फिनोमेना होता है कि चूँकि आपके जितने अजीज़ व अकारब हैं वो सारे उस काम को कर रहे होते हैं।
बिल्कुल ऐसे है। ठीक। हम्म। बिल्कुल।
अच्छा, वो इस तरह से कर रहे होते हैं, मैं मिसाल के तौर पर मैं आपको अपनी मिसाल यूँ देता हूँ कि मेरा जो फैमिली है ननियाल और ददियाल, वो दोनों कई सदियों से गोल्ड का काम करते हैं।
ठीक। अच्छा,
अच्छा, अब हमारे अजीज़ व अकारब में जो ज्वेलरी की वैल्यू चेन है, यानी इसके अंदर जितने भी जहाँ से आपका गोल्ड स्टार्ट होता है, आपका रॉ गोल्ड, और अल्टीमेटली जो आप उसको रिटेल करते हैं, उसकी पूरी जो चेन है।
पूरी एक सप्लाई चेन जो है। हम्म।
अच्छा, अब ये क्योंकि सदियों से ये लोग कर रहे हैं और इन मतलब अगर आप इसकी सोशली हिस्ट्री देखें तो इस तरह रहा है कि एक ज़माना था कि लोग शादी भी सिर्फ आपस में करते रहे हैं, एक ख़ास प्रोफेशन के लोग जो हैं, तो उसकी वजह से भी हुआ है कि उस पूरी वैल्यू चेन में हर जगह पर आपके अजीज़ मौजूद हैं।
बिल्कुल ऐसा है।
तो अब आप एक फैमिली में हैं, आपको हर तरफ जो है वो आप उस उसी एक माहौल को देखते हैं, चीज़ों को देखते हैं।
सही।
अब नतीजा ये होता है कि आप में वो उस तरह का टैलेंट है या नहीं है, लेकिन आप उस सप्लाई चेन के किसी नोड पे जाके अटैच हो जाते हैं, क्योंकि सपोर्ट सिस्टम बहुत अच्छा होता है, इसलिए आप उसमें बड़ी हद तक कामयाब भी हो जाते हैं और इकोसिस्टम जो है वो आपके रिस्क को रिड्यूस भी कर देता है।
बिल्कुल।
एक चीज़ जो मैं बात समझ कहना चाह रहा हूँ वो ये है कि जो पिछली डिस्कशन में ओवरलैप हुई वो ये थी कि बॉर्न का क्या मतलब है और कॉन्टेक्स्ट का क्या मतलब।
ठीक।
बॉर्न का मतलब ये है कि आम तौर पर आप अगर आप देखें कि वो वो Entrepreneurship की वो कौन सा स्कूल ऑफ थॉट है जो ये फेवर करता है कि एंटरप्रेन्योर्स आर बॉर्न, उसको हम ट्रेड स्कूल कहते हैं। ये वही स्कूल है जो कि लीडरशिप में भी बॉर्न लीडरशिप को फेवर करता है।
बिल्कुल ऐसा है। बिल्कुल ऐसा ही है।
इनका आर्ग्यूमेंट क्या है? इनका आर्ग्यूमेंट ये है।
कि कोई कुछ लोग होते हैं जो ख़ास खसूसियात के साथ, यानी वो उनकी जो जो ट्रेट्स होती हैं वो बड़ी डेवलप्ड होती हैं। When they are born, they are born with certain developed traits. अच्छा, अब वो उसमें कुछ ट्रेट्स ऐसी जिस तरह के ज़हीर साहब ने फरमाया कि एंटरप्रेन्योर्स के अंदर रिस्क टेकिंग जो प्रोपेंसिटी है वो दूसरों से निस्बतन ज़्यादा होती है।
रिस्क टेकिंग बहुत है,
अच्छा, उसके बाद आ, ये जो एंटरप्रेन्योर्स जो होते हैं इनके बारे में कहा जाता है कि ये अनसर्टेनिटी के लिए इनकी पेशेंस आम लोगों से बेहतर होती है, टॉलरेंस फॉर एम्बिग्विटी इसको हम कहते हैं या पेशेंस फॉर अनसर्टेनिटी कहते हैं, ये उनके अंदर बेहतर होती है।
टॉलरेंस फॉर एम्बिग्यूटी जिसे हम कहते हैं,
अच्छा, उसके बाद फिर ये कि मैनूवर करने की सलाहियत इनके अंदर अच्छी होती, निस्बतन अच्छी होती है।
ठीक,
अच्छा, अब होता ये है कि एक चीज़ ये है कि बाज़ इंडिविजुअल्स जो होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि वो एक ख़ास ट्रेट के साथ पैदा होते हैं, ज़रूरी नहीं है कि उनका फैमिली बैकग्राउंड उसको सपोर्ट कर रहा हो। ये जिस तरह उन्होंने, आमना ने ये इस्तेमाल किया लफ्ज़ कि जॉब कल्चर है उनकी फैमिली में, ज़रूरी है कि आपकी फैमिली में जॉब कल्चर है, लेकिन आप एक सर्टन स्किल, डेवलप्ड स्किल के साथ पैदा हो गए हैं तो आप बिल्कुल एक नया, एक ऐसा पाथ ले लेते हैं which is less travelled by other family members, तो आप एंटरप्रेन्योर बन जाते हैं। इसको हम कहेंगे बॉर्न Entrepreneurship. जो बात दूसरी की जा रही है, जो आमना ने अपने बारे में भी बात बताई है, जिसको थोड़ा सा ज़हीर साहब ने भी, वो वो उसको हम, उसके अंदर बॉर्न वाला एलिमेंट नहीं है, उसके अंदर इकोसिस्टम वाला एलिमेंट है।
फैमिली Entrepreneurship जिसको हम कहते हैं,
ज़रूरी नहीं है कि I am born with certain skills, मतलब ज़रूरी नहीं है कि मैं Entrepreneurship टैलेंट के साथ मेरा बॉर्न हुआ हूँ, ये नहीं, लेकिन इकोसिस्टम ऐसा सपोर्टिव है कि मैंने बिल्कुल, इसकी मिसाल आप इस तरह से ले लीजिए कि मुझे तैराकी तो नहीं आती, लेकिन जो पूल है उसके अंदर मेरे बहुत से अजीज़ व अकारिब हैं और उन्होंने वहाँ पर ऐसा डूबने से बचने का ऐसा नेटवर्क बना रखा है कि मैं तैराकी जाने बगैर उसमें कूद जाता हूँ, लेकिन मैं बच जाता हूँ, मैं सर्वाइव।
आंख खोलते ही आपको इर्द गिर्द सारे, सही, हम्म, एक जाल बनाया हुआ है आपके लिए कि सरवाइव कर सकते हैं, सरवाइव कर सकते हैं आप, बिल्कुल ऐसा ही है,
ये है इकोसिस्टम का कमाल, ये है कॉन्टेक्स्ट का कमाल, ये है आपकी फैमिली सपोर्ट का कमाल। इसका ताल्लुक बॉर्न के साथ बिल्कुल भी नहीं है, इसका ताल्लुक नहीं है।
बिल्कुल
तो मैं ये कहूँगा कि दू, दूसरी बात मैं इस पर फिर एम्फेसाइज करूँगा कि बॉर्न की भी एक स्ट्रीम है एंटरप्रेन्योर्स की, और एक दूसरी स्ट्रीम, उसकी वजह ये कि अच्छा, अब इन दोनों ने जो अपना आर्ग्यूमेंट मेरे कोलीग्स ने बिल्ड किया, वो आर्ग्यूमेंट ये था कि कोई ट्रेट है आपकी, मैं कहता हूँ और एक पोटेंशियलिटी है और उस पोटेंशियलिटी को पॉलिश कर लिया जाता है।
ठीक हो गया, ठीक, ठीक,
मेरा आर्ग्यूमेंट ये है कि अगर आप पोटेंशियलिटी की बात करते हैं तो पोटेंट चीज़ है कोई, तो मैं कहता हूँ कि तमाम इंसान एक स्किल के साथ पैदा होते हैं, इसको स्किल ऑफ सर्वाइवल कहते हैं।
ठीक, बिल्कुल ऐसा है,
यही वो स्किल ऑफ सर्वाइवल है जो ज़िंदगी में आपको अपना रास्ता ढूंढने में मदद देती है।
बिल्कुल
और असल में ये स्किल तो सबके अंदर है, तो मैं कहता हूँ जिसके अंदर ये स्किल मौजूद है ना, उसको एंटरप्रेन्योर बनाया जा सकता है।
बनाया जा सकता है,
तो ये सिर्फ बॉर्न नहीं है बल्कि कैन बी मेड, मेरा आर्ग्यूमेंट ये है।
अब आप तो बॉर्न मान गए ना, मतलब आप कह रहे हैं वो स्किल मौजूद है,
can be can be made. अच्छा, इसमें
मैं यहाँ पे रिजवान
स्किल ही तो बॉर्न एंटरप्रेन्योर है।
जी आमना प्लीज़ प्लीज़,
साहब से मैं यहाँ पे रिजवान साहब से थोड़ा सा डिसएग्री करूँगी। जो इन्होंने बॉर्न और इकोसिस्टम वाली थोड़ी सी बात की है ना, मैं यहाँ पे आपसे थोड़ा सा डिसएग्री इस लिहाज से सिर्फ करूँगी कि if somebody is born in a family where everybody is doing the business, तो it eventually comes in its genes.
अच्छा ज़रूर बताएं।
उसको जिन मैं जिस वक्त थोड़ा सा बड़ी हुई या मैंने जिस वक्त इस तरफ देखा, I never wanted to job, I never wanted to work. मुझे जॉब करने का था ही नहीं, ठीक है। इसमें मेरे वो चीज़ नहीं है, इसमें सिर्फ एक आपकी चीज़ अगर फैमिली बाय फैमिली चलती आ रही होती है तो it इवेंचुअली अपब्रिंगिंग या वो कह लें, अपब्रिंगिंग भी कह सकते हैं, तो it eventually comes in your blood, I can say कि आप एक चीज़ सोच, आपको पता है कि यही करना है, ठीक है।
अब अपब्रिंगिंग की आमना, अब अपब्रिंगिंग की बात कर सकते हैं हम? ठीक हो गया, ठीक हो गया।
उसमें इकोसिस्टम वाला पॉइंट भी हो सकता है, लेकिन ये कि, कि ये ये भी है कि बॉर्न एंटरप्रेन्योर्स इस तरीके से भी होते हैं।
अच्छा, इसमें सॉरी, इसमें
ब्लड वाली बात से वो कास्ट पे चली गई बात।
हाँ, मैं यही कहने लगी थी कि उसके आगे हम कास्ट पर आ रहे थे, but I just wanted to add one more thing और उसके बाद फिर हम सबसे अहम सवाल पर आएंगे, बिकॉज़ पाकिस्तान के अंदर रहते हुए ये सवाल बड़ा अहम है कि चंद एक सर्टन कास्ट है और उस कास्ट में जितने भी बच्चे पैदा होते हैं वो सारे एंटरप्रेन्योर्स पैदा होंगे। जीन्स की जहाँ तक ताल्लुक़ है, हम देखते हैं कि बहुत कामयाब, बहुत बेहतरीन एक्टर्स हैं और हम ये अस्यूम करते हैं कि जब उनके बच्चे फील्ड में आते हैं तो हम कहते हैं कि उनके जीन्स में होगी वो एक्टिंग या उनके जीन्स में होगी अगर वो डॉक्टर हैं या कुछ इंजीनियर्स हैं, but when they are coming to the fail field वो फेल हो जाते हैं और वो कामयाब नहीं हो पाते। अच्छा, उनमें जेनेटिकली उनको एक्टिंग भी हम अस्यूम करते हैं कि मिल गई है, फिर हम ये भी देखते हैं कि बचपन से उन्होंने वो पूरा एनवायरनमेंट भी देखा होगा इंडस्ट्री का, और हम ये भी देखते हैं कि उनके पास एक पूरा इकोसिस्टम है जिनमें उनके जानने वाले, उनका नेटवर्क, उनका सर्वाइवल भी है, बट उसके बावजूद वो कामयाब नहीं हो पाते। तो इसका मतलब है कि सक्सेस का कोई और फार्मूला भी हो सकता है।
पर्सनल ट्रेट्स, पर्सनल ट्रेट्स भी है ना, आपकी पर्सनालिटी एक हर इंडिविजुअल की एक डिफरेंट पर्सनालिटी भी होती है ना। और इस माहौल में मैं एक एक ये चीज़ भी समझती हूँ जो आपने ये एग्जांपल दी कि अगर किसी एक्टर का बच्चा है तो उससे एक्सपेक्टेशन लेवल भी बहुत हाई हो जाते हैं।
बिल्कुल ऐसा ही है। हम्म, बहुत ज़्यादा हाई हो जाता है।
जब इनिशियल आप इनिशियल जो स्टेप है ना, वो उसके बाप ने भी जब पहली मूवी की होगी तो उसने भी इतनी बुरी एक्टिंग की होगी जितनी बुरी एक्टिंग उसने पहली अपनी फिल्म में की होगी, लेकिन उससे एक्सपेक्टेशन इतनी हाई है कि जी ये इसका बेटा है तो एवरीबॉडी एक्सपेक्ट्स कि ये पहली फिल्म से ही सुपरस्टार बन जाए।
ये फैमिली Entrepreneurship में देखा है, वो खुद कर रहा है। ठीक, बिल्कुल ऐसा ही है।
ये चीज़ भी बहुत इफ़ेक्ट करती है, ये प्रेशर, एक्सपेक्टेशन जो है ना, और ये प्रेशर जो है ये बहुत ज़्यादा माइंडसेट को आपके इफ़ेक्ट करता है, क्योंकि इनिशियल स्टेप जिसने भी फैमिली में लिया होगा ना, उसने थोड़ा सा लड़खड़ाया होगा, उसने टाइम भी लिया होगा अपने आप को सेटल करने का, और इतने अरसे के बाद वो अगर अपने आप को इस लेवल पे लेकर आया तो why are we expecting his son or daughter to be on that step from the very initial stage.
एक्सपेक्टेशंस फैमिली, बिल्कुल ऐसा ही है। ठीक, बिल्कुल ऐसा। और ये फैमिली एंटरप्रेन्योर्स पर आता है। सही सब आपकी तरफ दोबारा आते हैं। ये कास्ट सिस्टम का क्या एक मैकेनिज्म डेवलप हो जाता है हमारे यहाँ कि जी एक सर्टन कास्ट है और उसमें जितने बच्चे पैदा हो रहे हैं they are very good entrepreneurs. आप इससे एग्री करते हैं?
मैं इसे पार्शली एग्री करता हूँ, ऐसी बात है।
पार्शली एग्री करते हैं। अच्छा,
मैंने देखा है कि हम चलिए नाम नहीं लेते किसी कास्ट का, but I have myself observe कि वो जो बच्चे होते हैं उनका माइंडसेट दूसरे बच्चों से मुख्तलिफ होता है।
ठीक। अच्छा।
और मैं मिसाल देता हूँ कि जब हम छोटे थे ना तो हमारे साथ उस एक पर्टिकुलर कास्ट का बच्चा होता था, तो वो पंजाबी में वो मिसाल देता था कि अच्छा ये ना सौ में से या या ये बारह ने बात ठीक कह रहा है,
अच्छा,
ठीक है, या ये तो हमारे पास कहते थे कि देखा ये फलां का बच्चा है ना, इसकी गुफ्तगू भी जो है ना उस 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 टर्म्स में, और वो बन भी गया बाद में एंटरप्रेन्योर, ठीक है, और और वो हाँ बहुत ज़्यादा पढ़ा नहीं मगर वो बन भी गया है।
बिल्कुल वैसी है, ठीक हो गया।
मेरा ख्याल है कि इसकी कोरिलेशन पाई जाती है कि एक सर्टन कास्ट जो हैं वो आ, उनका उनके जो लोग हैं, पाकिस्तान की बात कर रहा हूँ मैं, और और ख़ास तौर पे मैं पंजाब में जो जिनको ऑब्जर्व किया, there is not evidence is there कि ये कास्ट है, इस कास्ट में कोई ख़ास बात है और वो है।
हम्म पाकिस्तान की ही बात कर रहे हैं, बिल्कुल बिल्कुल एविडेंसेस पाए जाते हैं, बिल्कुल। आप ना, आप एग्री करती हैं इससे? वैसे जर्नल ओपिनियन पाई जाती है, लेकिन मैं आपकी राय।
नहीं, दिस इज़ ट्रू.
अच्छा।
एक आ, कई कास्ट ऐसी हैं, उन्होंने, आपने भी नाम नहीं लिया, मैं भी नहीं लेती, लेकिन वो इस सोसाइटी में जो भी हैं दे ऑल नो that कि हमारे नेबर्स में देर इज़ अ फैमिली जिनका यही कास्ट सिस्टम वाली बात कि उनकी फैमिली ये सारे बिजनेस ही कर रहे हैं और उनके जो बच्चे हैं वो एजुकेशन साइड पे नहीं है।
अच्छा।
उनके बच, उनके बेटों ने हार्डली मेरा ख्याल है सिक्स सेवन तक पढ़ा होगा और वो सब इस वक्त माशाल्लाह माशाल्लाह they are such successful entrepreneurs.
ठीक।
उनके सबके अपने प्लाजाज हैं, उन सब की इंटरनेशनल ट्रैवलिंग इस तरीके से है। उनको बेशक उन्होंने पढ़ा नहीं है लेकिन वो इस वक्त चाइनीज़ में, इंग्लिश में हर बिज़नेस के उससे कन्वर्स भी करते हैं, अपना बिज़नेस भी करते हैं।
ठीक।
ये चीज़, ये कास्ट सिस्टम वाली बात है कि वो उस फैमिली से एक्सपेक्ट ये किया जाता है कि यार ये तो इनकी तो वो जो है ना वो कास्ट ही ऐसी है, इन्होंने यही करना है, बिजनेस ही करना है और वो सारा कुछ।
ठीक हो गया। रिजवान साहब आप बताएं, ये जो कास्ट सिस्टम है इसको हम कहाँ फिट कर सकते हैं, नेचर पे या नर्चर पे? यानी ये जेनेटिक भी हो सकता है कि अगेन वही वाली बात, हम शायद उस डिस्कशन पे दोबारा जा रहे हैं कि वो एनवायरनमेंट ही ऐसा क्रिएट हो जाता है तो उसमें जो भी आ रहा है वो फिक्स हो रहा है उस एनवायरनमेंट के अंदर।
देखें, इसको अगर हम साइंटिफिकली जवाब देंगे तो हमें एविडेंस देख के जवाब देना चाहिए।
अगेन बिल्कुल।
तो एविडेंस इसमें बिल्कुल इस बात को सपोर्ट करता है कि हाँ, ख़ास फैमिलीज़ के जो लोग होते हैं वहाँ पर हम देखते हैं कि फिर एक ट्रेंड बन जाता है कि लोग अपना बिज़नेस ही शुरू करते हैं या अपनी उसको लेकर फर्दर लेकर चलते हैं। अच्छा, अब ये ट्रेंड और तरह से बन जाता है। मिसाल के तौर पर अब ये देखें कि अगर मैं ट्रेस करने की कोशिश करता हूँ अपनी फैमिली में, तो मेरे दादा या उनसे पहले या नाना या उनसे पहले या मेरे जो चचा ताया हैं या मामू हैं, उनमें से कोई भी नौकरी पेशा नहीं है, ठीक है। अच्छा, मेरे वालिद जो थे उन्होंने यानी नौकरी की, पढ़ाना शुरू किया। अब मैं दूसरी जनरेशन है जो पहले मैंने भी अपना करियर एज एन एंटरप्रेन्योर ही शुरू किया, बाद में पढ़ाना शुरू कर दिया।
शुरू किया था,
मुझे नहीं मालूम कि आगे अब ये शायद एक ट्रेंड बन जाए कि हमारे यहाँ पढ़ाने वाले ही पैदा होने शुरू हो जाएं।
बिल्कुल।
तो इसमें एविडेंस तो ये कहता है कि ये बात बिल्कुल ठीक है। जो आपने फरमाया कि ये नेचर है या नर्चर है, तो मैं ये कहूँगा कि दोनों चीज़ें हैं।
हम्म
अच्छा, अब हमारे पास चूँकि आमना जी ने कहीं ये बात मेंशन की थी कि वो चीज़ जेनेटिकली ट्रांसफ़र हो जाती है, मैं चूँकि बायोलॉजिकल साइंसेस से नहीं हूँ तो मैं ये नहीं कह सकता कि कितनी जनरेशन्स एक प्रैक्टिस को रिपीट करें तो वो बात जेनेटिकली ट्रांसफ़र होना शुरू हो जाती है।
अच्छा,
मैं ये नहीं, मेरे पास ऐसी कोई नहीं है इल्म, लेकिन इसके बारे में मैंने सुना ज़रूर है।
बिल्कुल,
तो इसमें नेचर और नर्चर दोनों चीज़ें हैं। देखें, माहौल मौजूद है कि अगर मैं इनकी बात को मान लूँ कि दो चार पाँच जनरेशन्स के बाद अगर एक प्रैक्टिस रिपीट होती है तो डेफिनेटली वो नेचर में भी शायद आ जाती है, और नर्चर के लिए तो वहाँ माहौल मौजूद ही है।
दोनों हैं। हम्म बिल्कुल ऐसा है, माहौल ऑलरेडी मौजूद है,
तो ये जो फैमिली सिस्टम में से इतने सिक्का बंद किस्म के जो एंटरप्रेन्योर निकल रहे हैं ना, वो इसीलिए निकल रहे हैं कि नेचर भी सपोर्ट कर रही है और नर्चर भी सपोर्ट, दोनों फैक्टर्स आ गए हैं उसके अंदर।
बिल्कुल, और नर्चर, बिल्कुल ऐसा ही है, दोनों फैक्टर्स आ रहे हैं। डियर स्टूडेंट, डिस्कशन तो बहुत इंटरेस्टिंग है और इससे ज़्यादा आगे और भी फैक्टर्स हैं जिनको हम डिस्कस कर सकते हैं, बट अभी फ़िलहाल हम इस डिस्कशन को यहाँ पर क्लोज़ कर रहे हैं और क्लोज़ इस तरह से कर रहे हैं कि जैसे हमने पहले भी एग्जांपल्स दी, बहुत से ऐसे एंटरप्रेन्योर्स हैं, फैमिली एंटरप्रेन्योर्स हैं, हम एक्सपेक्ट भी कर रहे होते हैं कि उनके जीन्स के अंदर Entrepreneurship है, हम एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि उनका पूरा एक नेटवर्क है जो उनको सपोर्ट कर रहा है, और हम ये भी एक्सपेक्ट कर रहे होते हैं कि उनके पास अच्छी राय देने के लिए लोग भी मौजूद होते हैं, मगर उसके बावजूद बाज़ औक़ात वो अपने बिज़नेस के अंदर बहुत बुरे तरीके से फ़ेल हो जाते हैं। और हमारे पास ऐसी भी एग्जाम्पल्स हैं जिसमें हमने देखा है कि सब के सब जॉब ओरिएंटेड फैमिली से जिनका ताल्लुक़ था, उनमें से कोई एक आगे आया, वो एंटरप्रेन्योर बना और बहुत कामयाब हो गया। इन अदर वर्ड्स, हमारे पास कोई एक ऐसी यार्ड स्टिक नहीं है जिसको हम सामने रख के ये कह सकें कि अगर आपके पास ये सर्टन ट्रेट्स हैं तो आप एक कामयाब एंटरप्रेन्योर हैं और ये सर्टन ट्रेट्स नहीं होंगे तो कामयाब एंटरप्रेन्योर नहीं होंगे। Coming back to the point, entrepreneur आप कितने ही नेचुरली टैलेंटेड क्यों ना हो, आपको ट्रेनिंग की, आपको मेंटोरशिप की ज़रूरत रहती है। आपकी राय इसके बारे में क्या बनती है, it's up to you, but again ये एक ऐसी डिस्कशन थी कि जिसमें हम आपके जहनों में सिर्फ ये सवाल डालना चाहते हैं कि आपने इस बात पर जो है वो कायम नहीं रहना कि चूँकि आपके ताल्लुक फैमिली एंटरप्रेन्योर से नहीं है तो आप एंटरप्रेन्योर नहीं बन सकते। You can become an entrepreneur. आपको मिलते हैं अगली वीडियोस में।